आइए दोस्तों यहाँ पर एक इक्वेशन लाएं, इस इक्वेशन को कैसे आसान ट्रिक से सॉल्व करेंगे आइए इस Video में देखते हैं। यहाँ पर लिखे सिक्स के power x plus one minus अट्ठारह इंटू सिक्स के power x minus one. Point का मतलब यहाँ पर होता है मल्टीप्लाई। अगर ऐसे लिखा हुआ है दोस्तों तो ए के पावर m इंटू ए के पावर n लिखा है तो इसके मल्टीप्लाई जब करेंगे तो पावर क्या होता है, जुड़ जाता। अगर यही चीज़ अगर डिवाइड में लिखा रहे m बटा एन या m भागा एन तो इसके पावर क्या हो जाता है, घट जाता है। ये आपका रूल से इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर बना रहे, ध्यान से सीखिए कि किस प्रकार से। जब m प्लस एन दिया गया है तो उसको ऐसे लिख सकते हैं, यानी सिक्स के पावर x हो जाएगा दोस्तों, उसके बाद इंटू लगेगा सिक्स के पावर वन माइनस यहाँ पर अट्ठारह माइनस अट्ठारह लिखेंगे, गुना का साइन देंगे, बटा लिखेंगे सिक्स के पावर एक्स और सिक्स के पावर वन। ये इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर हमने इस इक्वेशन को तोड़ दी। next है क्या है दोस्तों, next है यहाँ पर छः तीन अट्ठारह, यहाँ पर कोई एक है पावर तो यहाँ छः हो जाएंगे, छः तीन कितने हो जाएंगे अट्ठारह। अब यहाँ पर दोस्तों क्या है, यहाँ पर देखिए six six into six x square minus यहाँ पर हो जाएंगे three into six x square. ऐसे समझिए छः सिक्स एक्स स्क्वायर और यहाँ पर है minus three three six x square, जो दोनों को जब घटा देंगे तो कितने बचेंगे three point six x x square बराबर हो जाएंगे, कितने हो जाएंगे दोस्तों एट एक सौ आठ। अब यहाँ से सिक्स एक्स स्क्वायर एक सिक्स के पावर एक्स दिया गया और इधर तीन को ले आते हैं तो एक सौ आठ बटा यहाँ पर कितने हो जाएंगे तीन, इसको जब काटेंगे तो यहाँ पर कितने आ जाएंगे छत्तीस, यानी कि यहाँ से कह सकते हैं कि सिक्स के पावर एक्स यानी छत्तीस है दोस्तों छः का स्क्वायर, दोनों बेस बेस को कैंसिल कर देंगे तो एक्स बराबर हमारा कितना निकल के आ गया टू। आपका यही सही आंसर है। आप सभी नीचे कमेंट करके बताइए दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा। आप सभी को एक इक्वेशन दे रहे हैं, फाइव के power x plus one minus ten into five के पावर एक्स माइनस वन बराबर पंद्रह। इस इक्वेशन का सही आंसर कौन-कौन पहले बता पाएगा ये कमेंट करके जरूर बताइए। जिस जो भी कैंडिडेट कमेंट करिएगा वो समझ ले उसका JOB इसी साल होने वाले, इसलिए इस क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स पर आप जरूर छोड़िएगा। मिलते हैं दोस्तों नई Video के साथ, नई इक्वेशन के साथ। Video देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. मिलते हैं एक नए और इंटरेस्टेड फिर से Video के साथ।